सरकार ने जीएसटी लगाया और आज व्यापारियों पर छापे पड़ रहे, उस लड़ाई को भी हम सब अब लड़ मिलकर लड़ेंगे। और बिल्कुल जो ये व्यापारियों पर जो छापे पड़ रहे हैं, जीएसटी की जो टीम है, इसका मुंह काला करने का काम भारतीय किसान यूनियन क्रांति अराजनीतिक करेगी। क्योंकि
पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं वहन करूँगा और मजदूर के लिए, किसानों के लिए, व्यापारियों के लिए और जो भी तबका है हमारा, मैं बहुत ही मजबूती के साथ उनके साथ खड़ा रहूँगा और काम।
हाँ डाल दो। माला इनके भी डाल दो अध्यक्ष जी के। नमस्कार, आप देख रहे हैं dainik roorkee। आपको पता है हम रुड़की के रामपुर एरिया में खड़े हैं। आपको हम बता दें कि यहाँ भारतीय किसान यूनियन क्रांति दल के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष विकास कुमार सैनी, वो यहाँ पर अपने प्रदेश अध्यक्ष व अन्य कार्यकर्ताओं के साथ यहाँ पहुंचे हैं। आज उन्होंने भारतीय किसान यूनियन क्रांति के राष्ट्रीय संगठन मंत्री के पद पर शेख जमा अहमद को नियुक्त कराया और साथ ही उन्होंने आज की इस सभा में क्या कहा कार्यकर्ताओं से, क्या उनसे निर्वहन करा है, हम बात करेंगे पर, राष्ट्रीय अध्यक्ष विकास सैनी जी से। सर, सबसे पहले dainik roorkee में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से आज आपने संगठन को मजबूती देने के लिए अपने कुनबे को बढ़ाने का काम करा है?
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आज भारतीय किसान यूनियन क्रांति अराजनीतिक संगठन में आज एक बहुत ही मजबूत सामाजिक, जो जिनका समाज में भी नाम है और हमेशा समाज सेवा में भी लगे रहे और समाजवादी पार्टी में भी काफ़ी बड़े पद पे ही रहे, और संगठन को मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि इनके तजर्बे का भारतीय किसान यूनियन क्रांति को लाभ मिलेगा और किसानों की जो समस्याएं हैं और जो मूल समस्याएं हैं, ज़मीनी जो ज़मीन की समस्याएं हैं, ज़मीन से जुड़े हुए हमेशा समाज सेवा में रहे हमारे, अ, हमारे शेख अहमद जमा, अ, जमा के नाम से ही यहाँ पर मशहूर है पूरी रुड़की के अंदर, जमा के नाम से ही हमारे शेख अहमद जमा जी। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि भारतीय किसान यूनियन क्रांति को इनके इस तजर्बे का लाभ मिलेगा और किसानों की समस्याएं जैसा इकबालपुर मिल पर किसानों का गन्ना बकाया है और यहाँ पर जो और व्यापारी वर्ग में भी एक अपना अलग ही स्थान रखते हैं। जिस तरह से सरकार ने जीएसटी लगाया और आज व्यापारियों पर छापे पड़ रहे, उस लड़ाई को भी हम सब अब लड़, मिलकर लड़ेंगे। और बिल्कुल जो ये व्यापारियों पर जो छापे पड़ रहे हैं, जीएसटी की जो टीम है, इसका मुंह काला करने का काम भारतीय किसान यूनियन क्रांति अराजनीतिक करेगी। क्योंकि सरकार ने वादा किया था कि बिल्कुल छापे हम किसी दुकान पर नहीं डालने के। अरे छोटी छोटी दुकानें, उन्हें अपने घर का खर्चा ही पूरा करना मुश्किल हो रहा, कहाँ से वो इतना पैसा देंगे जीएसटी में। तो मुझे पूरी उम्मीद है आज हमारे राष्ट्रीय संगठन सचिव की जिम्मेदारी शेख, अ, शेख जमा अहमद जी को दी जा रही और मुझे पूरी उम्मीद है कि पूरी
संगठन बढ़ रहा है, आपका कुनबा बढ़ रहा है, जिस तरह से संगठन, राष्ट्रीय संगठन मंत्री की आपने ज़िम्मेदारी शेख जमा अहमद जी को दी है, जो कि पूर्व में कांग्रेस में भी रहे हैं और समाजवादी पार्टी में भी हैं। और हम ये भी जानना चाहेंगे कि जिस तरह से आने वाले समय में जिला पंचायत चुनाव होने वाले हैं हमारे ज़िले में, उसको लेकर आपके संगठन की क्या तैयारी है? उसमें भी कुछ भागीदारी आपके कार्यकर्ता या आप लोग करेंगे या ये बिल्कुल ऐसे रहेगा? थोड़ा या समर्थन में जाएँगे किसी के?
देखिए, वैसे तो हमारा संगठन पूरी तरह से अराजनीतिक है, लेकिन जो प्रत्याशी, चाहे वो जिला पंचायत का हो, चाहे वो प्रधानी का हो, उसे जो भी हरी टोपी ओढ़ कर जिला पंचायत में जाएगा, जो प्रधान हरी टोपी ओढ़ कर किसानों की बात को रखेगा, सर्वप्रथम किसानों के लिए त्याग करने के लिए जो पद उसे देंगे हम उसे त्याग करने के लिए कि
हरी हरी टोपी की बात कर रहे हैं, हरी टोपी तो भारतीय किसान यूनियन टिकैत की भी है, अन्य और संगठन है, उनके पास भी हरी टोपियाँ हैं, तो उन, उनका समर्थन भी आप लोग करेंगे क्या?
देखिए हमारी पूरी हरी है टोपी, उनकी टोपी में किसी की में लाल है हल्का सा, किसी की में वाइट है, हमारी टोपी पूरी तरह से हरी है।
तो हरी टोपी वाले को मतलब समर्थन करोगे?
हरी टोपी वाले को समर्थन करेंगे बिल्कुल। भारतीय किसान यूनियन
तो यानी का कहने का मकसद ये हो गया, तो हरी टोपी तो आपके पास है, तो आप ही का समर्थित सिपाही अपना उतारेंगे यानी कि बात।
हाँ समर्थित प्रत्याशी हम उतारेंगे हर हाल में, क्योंकि किसानों की समस्या किसान ही समझ सकता है।
तो फिर अराजनीतिक पार्टी तो आपकी रहेगी नहीं, संगठन रहेगा नहीं,
राजनीति की है, हमारा संगठन का कोई आदमी नहीं लड़ने का चुनाव, सिर्फ समर्थन देंगे हम। हम जो अच्छा प्रत्याशी होगा उसे समर्थित, हाँ उसे हरी टोपी ओढ़ को वो जिला पंचायत में बैठेगा।
तो हरी टोपी बनाई जाएगी, तो टोपी पहनाने का काम करेगा संगठन और किसानों की जो बात करेगा उसको चुनाव लड़ाएँगे। हम बात करेंगे जो कि जिन्होंने आज पद ग्रहण कराया अपनी इस नवनियुक्त संगठन के जो संगठन राष्ट्रीय संगठन मंत्री हैं शेख जमा अहमद जी, क्या कहना चाहेंगे? आज आपको ज़िम्मेदारी दी गई है, किस तरह से आप किसानों की लड़ाई लड़ेंगे और बात व्यापारियों करें तो आप व्यापार से भी जुड़े हैं, किस तरह से व्यापार की लड़ाई लड़ेंगे आप?
शुक्रिया दीपक जी, आप आए। राष्ट्रीय जी का बहुत बहुत धन्यवाद। जो ज़िम्मेदारी मुझे उन्होंने दी है राष्ट्रीय संगठन मंत्री की, उसे पूरी तरह से, पूरी ज़िम्मेदारी के साथ मैं वहन करूँगा और मजदूर के लिए, किसानों के लिए, व्यापारियों के लिए और जो भी तबका है हमारा, मैं बहुत ही मजबूती के साथ उनके साथ खड़ा रहूँगा और काम करूँगा। जैसे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि जीएसटी, जैसे कि हमारा तय हुआ था, बिल्कुल व्यापारियों के संगठन के साथ तय हुआ था कि जीएसटी में किसी भी, जिसने भी जीएसटी नंबर ले रखा हो, उसके यहाँ कोई चेकिंग का अभियान नहीं चलाए गए जीएसटी वाले। लेकिन अब इन्होंने क्या किया कि जैसे जैसे चेकिंग कर रहे हैं लोग, लोगों में एक खौफ पैदा हो रहा है और इस खौफ को मिटाने के लिए हम राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ कंधे के कंधा मिलाकर खड़े रहेंगे और बहुत मजबूती के साथ।
यानी कि आप आंदोलन करेंगे इस चीज़ को लेकर?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो साफ तौर पे जो राष्ट्रीय संगठन प्रदेश के जो राष्ट्रीय संगठन मंत्री बनाए गए हैं शेख जमा अहमद जी और अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष विकास सैनी ने साफ तौर पे कहा है कि जो संगठन है वो आने वाले जिला पंचायत चुनाव में हरी टोपी के जिसपे जो भी समर्थित रहेगा उसको हम समर्थन देंगे। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो व्यापारी है, उनको और किसी प्रकार की परेशानी हो रही है, उसके लिए भी वे दिन रात खड़े हैं और उसके लिए भी लड़ाई लड़ेंगे।